आज को मेरा में चौधरी स्वागे थे आपको एक उन वीडियो को साथ तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं और हमेड पोल्टरी फीड फॉर्मूला के बारे में यह निदे घर में ही अपने मुर्गी के लिए क्या से दाना त्यार कर सकते हो और दोस जोस्तो आज के वीडियो में जो हम लोग फॉर्मूला तयार करने वाले हैं वो दोस्तो लेना है मेज 18 किलो इसको मिलाने से दोस्तो आपके मुर्गी को जो प्रोटीन एनर्रजी है वो मिल पाएगा मैज से यानि मेज जो है वो protein energy का source है फिर दो नमबर पर लेना है wheat यानि गेहू 25 kg गेहू मिलाने से आपके मुर्गी को यहाँ से carbohydrate मिल पाएगा जो की energy source है फिर तिसरे नमबर पर आपको लेना है बाजरा 25 kg बाजरा दोस्तों मिलाने से आपके मुर्गी को जो protein minerals का source है वो इधर से मिल पाएगा फिर चौथे नमबर पर आपको लेना है soya doc 8 kg तो soya doc मिलाने से मुर्गी को protein और others जो भी minerals है वो इधर से मिल पाएगा फिर पांच नमबर पर आपको लेना है ग्राउन नट केक तो ग्राउन नट केक चार किलो लेना है तो इसको मिलाने से आपके मुर्गी को vitamins and calcium का जो कमी है वो इधर से पूरा हो सकेगा फिर दोस्तों साथ नमबर पर लेना है wheat brain 3.5 kg तो wheat brain मिलाने से आपके मुर्गी को protein minerals and carbohydrates भी मिल पाएगा इससे फिर 8 नमबर पर आपको लेना है DORB जिसको D oil rice brain बोलते हैं तो इसको आपको लेना है 3.5 kg तो इससे जो है resource of amino acid यानि अगर आप इसको मिलाते हो तो इससे amino acid का जो पूरा है वो कर पाएगा फिर दोस्तों नमबर पर आपको लेना है salt 200 g तो salt का जो काम है वो है जो भी minerals है उसको balance करना body में maintain क करना फिर दोस्तों दस नमबर पर आपको लेना है limestone powder यानि जिसको लेना है 100 g तो इसको मिलाने से आपकी मुर्गी को जो भी calcium का कमी है वो दोस्तों मिल मतलब पूरा हो सकेगा तो calcium का काम आपको पता यह जैसे मुर्गी का अंड़ा का जो formation यानि एक्जल्स जो बनता है वो फीर हो गया बोन फॉर्मेशन यानि हड़ी बनाने के लिए भी calcium का जरूत पड़ता है बोडी में तो यह सब का जो है calcium का काम है फिर दोस्तों आपको लेना है प्रूप करेंगा और फीड इफिसेंसी फीड इंटेक जो है उसको बढ़ाएगा यानि मुर्गी यादा फीड खाएगी तो मुझा जब ज्यादा फीड खाएगी तो आटमेटिकली मुर्गी तहीं से ग्रो करेंगी फीड दोस्तों आपको लेना है गार्लिक पाउडर हंट इससे मिल पाएगा जिससे यह सब रोग से आपके मुर्गी को बचाएगा फिर यह इम्मुनिटी पाउर को भी बूश्ट करता है तो यह सब चीज जो है काम करेंगा गार्लिक पाउडर फिर सबसे लास्ट में आपको ले लेना है वेटमिन्स और मिंडरल्स मिक्श्चर जो पूरा वेल्ड बेरेंस और वेल्ड निउट्रेंट्स बन जाएगा तो इसको आपको दोस्तों मिलाना है 200 ग्राम तो यह सारे चीज को आप जब ले लोगे यानि आपको जो भी क्वांटिटी में मैंने बताया इतनी क्वांटिटी में आपको ले आना है और इसको आप जो ह रहला जो आपको काम है वो है कि जो भी ग्रेंस वाला चीज यानि जो दाना दर चीज जैसे मेज हो गया हो गया बाजरा हो गया मस्टड के ग्राउन नटकेक यह सब चीज क्या करना है दोस्तों आपको मिक्स्टर ग्राइंडर में ग्राइंड करना है जो भी दाना का साइज आपको एक चीज बच गया है जैसे साल्ट होके लाइम इसके अपसमें आश्य से मिला ला ж या एक जगा आपको यह को एक दो सब्सक्राइब में आपको सब्सक्राइब को रखे फिर आपस में सही से अच्छे से मिलाना है ताकि आपके आपको आपकोे उसमेंद्व बाइटेनर वगएड़ा जो भी आपके पास है उसमें यह McMister को जो फीड है इसको स्टोर कर लेना और इसको आपको जो है एक ड्राइड प्रेश्च यानि धोटे यह सूखा ऑट हुदऄ इसको इसको स्टोर करकाना एक फोर्मिला था तो डोस्तों तो आपको यह अच्छा लगा है अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेर जरू करना दोस्तों साथ और अगर अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए तक फ्यूचर में आने वाले सारे वीडियो का सब्सक्राइब को मिल सब्सक्राइब किसी और वीडियो में तब तक लिए टेक क्या टाटा जाएगी सब्सक्राइब